Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज के इस एपिसोड में हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10 SST सामाजिक विज्ञान की Worksheet नंबर 66 यानी कार्यपत्रक संख्या 66 को। आज की इस Worksheet में हमारा चैप्टर रहेगा पोल साइंस राजनीति विज्ञान का छठा चैप्टर राजनीतिक दल पॉलिटिकल पार्टीज। पॉलिटिकल पार्टीज इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हमने पिछली Worksheet में भी डिस्कस किए थे। आज की इस Worksheet में हम शॉर्ट और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन समझने की कोशिश करेंगे। इस वर्ष की अगर एग्जाम के अकॉर्डिंग बात की जाए तो पोल साइंस का ये चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर रहने वाला है। वैसे भी आप सभी बोर्ड क्लास में हो, सभी बच्चे समझदार हो, उम्मीद करता हूँ आपकी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी, खूब मेहनत करे होंगे। अगर आपको ये चैप्टर समझने में कोई दिक्कत आ रही है, समस्या आ रही है या ठीक से समझ में नहीं आ रही है या कुछ कंसेप्ट आपके छूट गए हैं, तो आपकी क्लास की टेंथ क्लास की SST की सभी जो चैप्टर हैं उनकी वीडियो इसी चैनल के ऊपर अवेलेबल है और उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, तो वहाँ पर भी आप देख सकते हो ताकि कंसेप्ट और अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस Worksheet की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी Worksheet नंबर 66 यानी कार्यपत्रक संख्या 66 है। हमारा विषय SST सामाजिक विज्ञान है, जिसमें हम राजनीति विज्ञान यानी पोल साइंस का छठा चैप्टर राजनीतिक दल है वो समझने की कोशिश करेंगे। आज की दिनांक रहेगी 17 December 2020। आज की इस Worksheet में हमें लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन मिले हैं और सभी क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन मिले हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिनके हमारे एनुअल एग्जाम में पूछे जाने की अच्छी खासी संभावना है। इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पहला क्वेश्चन है आपकी इस Worksheet का, राजनीतिक दलों के कार्य क्या हैं। यहाँ पर जब बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है हमें राजनीतिक दलों की जरूरत क्या है। तो राजनीतिक दल क्या होते हैं? कुछ लोगों का समूह होते हैं जिनका मुख्य उद्देश्य होता है चुनाव लड़ना और सरकार बनाना। तो इनके कार्य क्या है? कार्यों की बात करेंगे। पहला जो इनका कार्य होता है चुनाव लड़ना। राजनीतिक दलों का गठन किया जाता है तो एक मुख्य उद्देश्य ये होता है कि वो चुनाव लड़ेंगे, तो इनका प्रमुख कार्य है चुनाव लड़ना, क्योंकि लोकतंत्र में राजनीतिक दल है वही मुख्य तौर पर चुनाव लड़ते हैं। उसके बाद इनका दूसरा कार्य होता है सरकार का गठन करना। जो पार्टियां, जिन पार्टियों को बहुमत मिलता, बहुमत मतलब आधे से एक अधिक सीट, ओके, जिनको बहुमत मिलता है, जैसे दिल्ली में विधानसभा की 70 सीटें हैं तो बहुमत कितना होगा? 36 सीटें। तो जिनको बहुमत मिलता है वो सरकार बनाते हैं और चलाते हैं, यानी ये कार्य भी राजनीतिक दलों का है, यानी जिसको बहुमत मिलेगा वो सरकार बनाएंगे भी और सरकार को चलाएंगे भी। उसके बाद जो तीसरा कार्य है राजनीतिक दलों का वो है कार्यक्रम तथा नीतियों का निर्माण करना। कार्यक्रम और नीतियों का निर्माण करना। हर दल अपनी नीतियां और कार्यक्रम बनाते हैं कि अगर हम सत्ता में आए तो हम क्या करेंगे, और उन्हीं नीतियों को वो सत्ता में यानी सरकार बनाने के बाद लागू करते हैं। तो मतदाता है वो उन्हीं नीतियों में से और उन्हीं कार्यक्रमों में से चुनते हैं, जिनको जो कार्यक्रम अच्छा लगेगा वो उसी दल को वोट डालते हैं। तो ये कार्यक्रम और नीतियां कौन बनाते हैं?
सरकार जो चलाते हैं वो उनको लागू करेंगे और बनाएंगे कौन? राजनीतिक दल। तो कार्यक्रम और नीतियां बनाना भी राजनीतिक दलों का कार्य है। उसके बाद जो चौथा कार्य होता है वो होता है कानूनों का निर्माण। राजनीतिक दल देश के कानून निर्माण में भी निर्णायक भूमिका निभाते हैं। कानून का निर्माण है या तो विधानसभा में होता है या संसद में होता है। संसद में कौन है? सांसद हैं। विधानसभा में विधायक हैं। ये कौन है? ये राजनीतिक दलों के ही तो सदस्य हैं। तो राजनीतिक दल ही कानून निर्माण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उसके बाद पांचवां जो कार्य होता है वो है विपक्ष की भूमिका। जो दल चुनाव हार जाते हैं वो दल विपक्ष की भूमिका निभाते हैं। विपक्ष का होना भी बहुत महत्वपूर्ण होता है लोकतंत्र में, क्योंकि वो सरकार की कमियों को जनता के सामने लेके आते हैं। उसके बाद एक और कार्य भी अगर आप करना चाहो तो वो कर सकते हो कि ये सरकार और जनता के बीच में कड़ी का कार्य करते हैं। सरकार तक हर व्यक्ति की पहुंच नहीं होती, लेकिन राजनीतिक दल के जो छुटभैये नेता होते हैं उनको हम जरूर जानते हैं, जो हमारे मोहल्ले के नुक्कड़ के ऊपर बैठे होते हैं। उनके द्वारा हम सरकार तक भी अपनी पहुंच रख सकते हैं और वहां तक अपने बात को पहुंचा सकते हैं। तो ये था पहला प्रश्न कि राजनीतिक दलों के कार्य क्या-क्या होते हैं। तो राजनीतिक दलों के प्रमुख कार्य होते हैं चुनाव लड़ना, सरकार बनाना, नीतियां बनाना, कानूनों का निर्माण करना और विपक्ष की भूमिका निभाना। उसके बाद दूसरा जो प्रश्न दिया गया कि किसी दल को राष्ट्रीय या प्रांतीय दल मानने का आधार क्या है, यानी कैसे कह सकते हैं कि ये राष्ट्रीय दल है, कैसे कहेंगे कि ये प्रांतीय दल है। ओके, तो सबसे पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि राष्ट्रीय दल क्या है। राष्ट्रीय दल वो दल होते हैं जिनका वोट बैंक पूरे देश में या फिर ज़्यादातर हिस्सों में होता है, यानी कि जिसका प्रभाव पूरे देश में या फिर कुछ राज्यों में होता है। और प्रांतीय दल होते हैं जिनका प्रभाव एक या दो राज्यों में होता है, वो प्रांतीय दल है। ओके, तो पहले हम राष्ट्रीय दल की बात करेंगे कि राष्ट्रीय दल किसको कहेंगे। कि जब कोई पार्टी, जब कोई पार्टी चार राज्यों के विधानसभा चुनाव में, चार राज्यों के विधानसभा चुनाव में या लोकसभा चुनाव में कुल वैध मतों का कम से कम छह प्रतिशत हासिल करती है और लोकसभा चुनाव में कम से कम चार सीट पर जीत दर्ज करती है, तो उसे हम राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दे सकते हैं, यानी कि उसे राष्ट्रीय पार्टी के रूप में मान्यता मिल जाती है। अब क्या करना है कि या तो चार राज्यों के विधानसभा चुनाव है उसमें छः छः प्रतिशत लेने हैं उसे, ओके, यानी कि छः छः प्रतिशत नहीं, चारों राज्यों के विधानसभा चुनाव में जितने वोट पड़े उसका छः प्रतिशत उसको मिल जाए। दूसरा, या फिर लोकसभा के जो चुनाव पूरे देश में हो उसमें से सिक्स परसेंट वो वोट ले ले और साथ ही साथ चार सीटें जीत ले, तो उसे क्या मिल जाएगी? राष्ट्रीय दल की मान्यता मिल जाएगी। जैसे आम आदमी पार्टी है, राष्ट्रीय दल नहीं है, इसे मान्यता नहीं मिली हुई। क्यों नहीं मिली हुई? क्योंकि इसे चार सीटें तो पिछले लोकसभा चुनाव में प्राप्त हुई थी, पिछले से पिछले में चार सीटें प्राप्त हुई थी, लेकिन ना तो चार राज्यों में छः प्रतिशत मत मिले थे मिलाकर के, और ना ही पूरे देश में 6% मत मिल पाए थे, कम रह गए थे, तो ये राष्ट्रीय दल नहीं है। तो राष्ट्रीय दल में जैसे बीजेपी है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है, बहुजन समाज पार्टी है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी है, ये सभी राष्ट्रीय दल है। ओके, तो समझ में आ गया ना, दो कंडीशन है, या तो चार राज्यों के विधानसभा चुनाव में 6% मत, या फिर लोकसभा में जो कुल पड़ी मत है उसका 6% अगर प्राप्त किया जाता है और साथ ही साथ चार लोकसभा सीटें जीती जाती है तो उसे राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता मिल जाती है। उसके बाद प्रांतीय दल की बात आती है कि प्रांतीय दल किसे कहेंगे, उसकी मान्यता का क्या आधार है कि जब कोई पार्टी किसी राज्य की विधानसभा के चुनाव में कुल वैध मतों का कम से कम 6% प्राप्त करती है और कम से कम दो सीटों पर जीत दर्ज करती है तो उसे राज्य या प्रांतीय पार्टी के रूप में मान्यता दी जाती है। जैसे कोई पार्टी है, जैसे दिल्ली में चुनाव हुए तो 6% किसी पार्टी को वोट मिल गए और उसने दो विधानसभा सीट जीत ली तो उसको प्रांतीय दल या क्षेत्रीय दल के तौर पर मान्यता मिल जाएगी। जैसे आम आदमी पार्टी है, क्या है, प्रांतीय दल है। आरजेडी बिहार की पार्टी है, प्रांतीय दल है। जेडीयू बिहार की पार्टी है, प्रांतीय दल है। तीसरा प्रश्न दिया गया, तीसरा जो क्वेश्चन दिया गया ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, विभिन्न दलीय व्यवस्थाओं का वर्णन करना हमें। तो राजनीतिक दल कितने होते हैं उस आधार पर तीन प्रकार की दलीय व्यवस्था होती है। किसी भी देश में कितने पॉलिटिकल पार्टी है उसके बेस पर। एक होती है एक दलीय प्रणाली। यदि किसी देश में एक ही राजनीतिक दल होता है जिसको चुनाव लड़ने या सरकार बनाने की अनुमति है तो उसे बोलते हैं एक दलीय प्रणाली, यानी कि एक ही पार्टी है, वही चुनाव लड़ेगी, वही चुनाव हारेगी, वही चुनाव जीतेगी, एक ही दल हो गया ना, तो वो होता है एक दलीय प्रणाली। हालांकि इसे लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं माना जाता, चीन में एक दलीय प्रणाली है। उसके बाद दूसरी जो प्रणाली है वो है द्विदलीय प्रणाली, दो दल। किसी देश में अगर केवल दो ही मुख्य दल होते हैं और सत्ता उन्हीं के बीच में अदला बदली होती रहती है तो उसे बोलते हैं दो दलीय प्रणाली। जैसे ब्रिटेन की बात करें या हम यूएसए की बात करें तो वहां पर यूके और यूएसए में दो ही प्रमुख पार्टियां हैं, उन्हीं की सरकार बनती है, आपस में अदला बदली होती रहती है, तो वहां पर दो दलीय प्रणाली है। ऐसा नहीं कि वहां अन्य दल नहीं है, कुछ और भी दल है, लेकिन उनके सत्ता में आने के दूर दूर तक चांस नहीं है। उसके बाद तीसरी प्रकार की जो दलीय प्रणाली होती है वो है हमारे देश में, वो है बहुदलीय प्रणाली। बहुदलीय प्रणाली क्या होती है? जहां अनेक राजनीतिक दल होते हैं, यानी जहां पर अनेक राजनीतिक दल है वो चुनाव लड़ते हैं और सरकार बनाने की कोशिश करते हैं, तो उसे बोलते हैं बहुदलीय प्रणाली। हमारे देश में बहुदलीय प्रणाली है, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में या नेपाल में, हमारे सभी पड़ोसी देशों में बहुदलीय प्रणाली है। तो ये था एक दलीय, द्विदलीय और बहुदलीय प्रणाली कौन सी है। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दिया गया फोर्थ क्वेश्चन है कि वर्तमान में राजनीतिक दलों के समक्ष चुनौतियां कौन सी है। जो हमने शुरुआत के चार क्वेश्चन किए इस Worksheet के, उनमें से एक question long answer type question, five marks का क्वेश्चन आपके एनुअल एग्जाम में रहेगा। लिख लीजिए, नोट कर लीजिए कि हंड्रेड परसेंट रहना है।
राजनीतिक दलों के समक्ष चुनौतियां कौन सी है ये हमें बताना है। तो पांच प्रमुख चुनौतियां हैं, यह हालांकि चार आपकी बुक में दी गई, मैंने इसको पांच लिख दिया है। पहला है आंतरिक लोकतंत्र का अभाव। लोकतंत्र का स्तंभ माने जाते हैं राजनीतिक दल, लेकिन राजनीतिक दल जो लोकतंत्र का स्तंभ है उसमें ही आंतरिक लोकतंत्र नहीं होता। ना तो वहां पर चुनाव होता है कि अध्यक्ष कौन बनेगा, चुनाव नहीं होता, ना ही सभी सदस्यों से पूछ करके निर्णय लिए जाते हैं, यानी खुद में ही लोकतंत्र नहीं है, तो वो लोकतंत्र को क्या मजबूत करेंगे। तो पहली चुनौती ये है कि जो राजनीतिक दल होते हैं उनमें आंतरिक लोकतंत्र नहीं होता, ना सभी सदस्यों की राय ली जाती है और ना ही समय पर उनके संगठन के चुनाव होते हैं। दूसरी जो चुनौती है वो है वंशवाद की चुनौती। हमारे देश में काफ़ी सारी पॉलिटिकल पार्टीज किसी एक परिवार की लिमिटेड कंपनी बन के रह गई है और उन्हीं परिवार के नेताओं का कब्जा रहता है ऊपर के पदों के ऊपर। अब उस पार्टी में कितना भी अच्छा नेता क्यों ना हो, वो ऊपर नहीं आ सकता क्योंकि ये तो लिमिटेड पार्टी है। जैसे अकाली दल पंजाब में है, बादल परिवार की पार्टी है। ऐसे ही जो सपा है, समाजवादी पार्टी है, यादव परिवार की पार्टी है। आरजेडी यादव, लालू यादव परिवार की पार्टी है। तो काफ़ी सारी पॉलिटिकल पार्टीज है जहां पर वंशवाद की चुनौती है और ये एक चुनौती है जिसके कारण अच्छे लोगों को राजनीति में ऊपर आने का मौका नहीं मिलता। तो एक इस चुनौती से भी पार पाना है। तीसरी जो चुनौती है राजनीतिक दलों की वो है धन बल की चुनौती, कि आमतौर पे जिन लोगों के पास पैसा होता है वो टिकटें खरीद लेते हैं और पैसा बहा करके वो चुनाव भी जीत जाते हैं। अब बहाया कैसा जाता है, अभी दिल्ली में पिछले कुछ टाइम में दो इलेक्शन हुए तो आपने अच्छे से देखा होगा कि पैसा कब बहता है और कैसे बहता है। तो ये भी एक बड़ी चुनौती है। इसके कारण जो गरीब सदस्य हैं, गरीब लोग हैं जो चुनाव लड़ना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, उन्हें आगे बढ़ने का मौका ही नहीं मिलता क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। तो ये धनबल की चुनौती है। चौथी जो चुनौती है वो बाहुबल की चुनौती है कि गुंडा तत्व है, आपराधिक किस्म के लोग हैं, वो राजनीति में आ जाते हैं और अपने प्रभाव के कारण चुनाव भी जीत जाते हैं, संसद में भी पहुंच जाते हैं। अब सोचिए कि जो गुंडा तत्व है, आपराधिक व्यक्ति है, अगर वो संसद में आएगा तो कैसे कानून बनाएगा और कैसे देश चलेगा। तो एक ये भी चुनौती है कि राजनीतिक दलों में जो आपराधिक प्रवृत्ति के लोग हैं उनकी संख्या भी अधिक रहती है। इससे जो स्वच्छ राजनीति है उसके लिए समस्या खड़ी हो गई है। पांचवी जो चुनौती है वो है विकल्पहीनता की। लोगों के सामने चुनने के लिए दल ही नहीं है, दल नहीं है, बहुदलीय प्रणाली है, बहुत सारे दल है, लेकिन सही ढंग का विकल्प नहीं है। सभी दल एक ही थाली के चट्टे बट्टे लगते हैं क्योंकि उनकी नीतियां एक ही जैसी है। जैसे ही सरकार आती है गिरगिट की तरह रंग बदल जाते हैं। तो विकल्पहीनता की चुनौती है कि उनकी नीतियों में, उनके कार्यक्रम में अंतर बहुत अधिक नहीं रह गया। इससे भी लोगों के सामने एक चुनौती रह जाती है कि किस दल को चुना जाए और किसको ना चुना जाए। तो ये पांच प्रमुख चुनौतियां हैं। उसके बाद पांचवा जो प्रश्न दिया गया, कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रमुख विचारधारात्मक तत्वों की व्याख्या कीजिए। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में हमें बताना और उसकी विचारधारा के बारे में बताना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह में हुई थी। ये हमारे देश की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी है और विश्व के सबसे पुराने राजनीतिक दलों में से एक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस धर्मनिरपेक्षता में विश्वास रखती है। यह पार्टी आर्थिक सुधारों की भी पक्षधर है। यह पार्टी अल्पसंख्यक वर्ग के हितों की रक्षक मानी जाती है। अल्पसंख्यक वर्ग के साथ साथ जो पिछड़े वर्ग है उनके हितों की रक्षक मानी जाती है। और यह दल लोकतांत्रिक मूल्यों और गांधीवादी विचारधारा में विश्वास रखता है। तो ये थी विचारधारा के किसमें विश्वास है? धर्मनिरपेक्षता, लोकतांत्रिक मूल्यों, गांधीवादी विचारधारा, आर्थिक सुधार, उनमें की पक्षधर है और उनमें विश्वास रखती है। इसके साथ साथ अल्पसंख्यक और पिछड़े वर्ग की भी ये पक्षधर या रक्षक मानी जाती है। उसके बाद छठा जो प्रश्न है उसमें हमें बताना है भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा क्या है। ये प्रश्न इस बार ये जो क्वेश्चन दिया गया थ्री मार्क्स में इस चैप्टर से आपके एग्जाम में आने की अच्छी खासी संभावना रहेगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी सत्तारूढ़ दल है केंद्र सरकार में। भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 1980 में हुई थी। इसकी विचारधारा की बात करें तो भारत की प्राचीन संस्कृति और मूल्य, भारतीय राष्ट्रीयवाद, भारतीय राष्ट्रवाद, राजनीति एवं सांस्कृतिक, जो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद जिसे हम हिंदुत्व कहेंगे, इसमें ये विश्वास रखती है। यानी भारत की पुरानी संस्कृति है उसमें विश्वास रखती है, भारतीय राष्ट्रवाद में विश्वास रखती है और जो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद है जो हिंदुत्व से जुड़ा हुआ है उसमें ये विश्वास रखती है। यह पार्टी राज्यों को क्षेत्रीय और राजनीतिक क्षेत्र पर जो विशेष दर्जा दिया गया है उसके खिलाफ है। जैसे कश्मीर को पहले विशेष दर्जा प्राप्त था तो उसके ये दल खिलाफ है। इसके साथ साथ ये एक समान नागरिक संहिता बनाने के पक्षधर है कि पूरे देश में एक देश एक कानून होना चाहिए और ये धर्मांतरण पर रोक लगाने के भी पक्ष में है। तो ये विचारधारा है भारतीय जनता पार्टी की। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। सातवां जो प्रश्न दिया गया कि गठबंधन सरकार से आप क्या समझते हैं और भारतीय लोकतंत्र में गठबंधन सरकारों की भूमिका का वर्णन कीजिए। तो सबसे पहले हम गठबंधन समझते हैं कि जब कुछ दल चुनाव लड़ने या सरकार बनाने के उद्देश्य से एक साथ आ जाते हैं तो उसे हम गठबंधन कहते हैं। जैसे अब बिहार में चुनाव हुए हैं तो बीजेपी, जेडीयू और कुछ छोटे-छोटे दल एक साथ आ गए थे, तो वो क्या था? गठबंधन है। ओके, अब गठबंधन सरकार क्या होती है कि जब किसी दल को बहुमत प्राप्त नहीं होता तो कुछ दल मिलकर के सरकार बनाते हैं, तो उसे बोलते हैं गठबंधन सरकार। जैसे केंद्र में एनडीए सरकार है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की सरकार है। हालांकि बीजे की, बीजेपी के पास बहुमत है, लेकिन इन्होंने चुनाव मिलकर के लड़ा था गठबंधन के साथ, तो ये सरकार भी गठबंधन की होगी। ऐसे ही अगर हम बात करें गठबंधन की सरकार की, तो जो बिहार में अब सरकार बनी है वो भी गठबंधन की सरकार है। अब दूसरा जो इस प्रश्न का भाग है कि भारतीय लोकतंत्र में ये जो गठबंधन सरकार है इनकी क्या भूमिका होती है, कि भारतीय लोकतंत्र में गठबंधन की सरकार की महत्वपूर्ण भूमिका रही है।
भारत में बहुदलीय प्रणाली है और कई राज्यों में प्रांतीय दल भी मजबूत है और इस कारण कई बार ऐसा हुआ कि कई राज्यों में या फिर केंद्र सरकार में गठबंधन सरकारों का गठन होता है। इस बार नहीं हुआ है, वरना केंद्र सरकार में पिछले कुछ वर्षों से गठबंधन सरकारें ही रही है, एक दल को बहुमत नहीं मिला है। तो इस बार भी गठबंधन सरकार, लेकिन एक दल के पास कम से कम बहुमत है। बिहार में गठबंधन सरकार है, हरियाणा में गठबंधन सरकार है, महाराष्ट्र में गठबंधन सरकार है। ओके, तो ये गठबंधन सरकार का गठन होता रहा है। इससे क्या होता है कि इससे न केवल सत्ता की साझेदारी होती है आपस में, बल्कि लोकतंत्र भी मजबूत होता है, क्योंकि हर विचारधारा अलग विचारधारा की पार्टी होती है, उसको सत्ता में आने का मौका मिलता है। इससे उस क्षेत्र का या फिर उस विचारधारा का विकास होता है। उसके बाद आठवां जो प्रश्न दिया गया है, आठवां प्रश्न है, प्रांतीय दल से आप क्या समझते हैं? किसी दल को प्रांतीय दल का दर्जा कब दिया जाता है? प्रांतीय दल या इसको हम क्षेत्रीय दल भी कह सकते हैं। ओके, तो पहले हमें बताना कि ये होता क्या है कि जिन राजनीतिक दलों का प्रभाव एक या दो राज्यों में होता है उसे प्रांतीय दल कहते हैं। यानी कि एक या दो राज्य में उनका वोट बैंक होगा, उसके बाद उनको कोई नहीं पहचानता, तो उन्हें बोलते हैं प्रांतीय दल। जैसे अकाली दल है, पंजाब का ही ये प्रांतीय दल है। आरजेडी है, बिहार में ही मुख्य तौर पर दबदबा है, झारखंड में थोड़ा बहुत है। ऐसे जेडीयू है तो मुख्य तौर पर बिहार में दबदबा है। ओके, तो ये क्या है? प्रांतीय दल है। अब प्रांतीय दल की मान्यता के लिए क्या कंडीशंस होती है वो हमें बताना है। <clears throat> सॉरी, जब कोई पार्टी किसी राज्य की विधानसभा के चुनाव में कुल वैध मत, वैध मतलब जो पड़े हैं उस मतों का 6% प्राप्त करती है कम से कम, और कम से कम दो सीटें अगर जीत लेती है तो उसे राज्य पार्टी या फिर प्रांतीय दल या क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता मिल जाती है। कौन देता मान्यता? चुनाव आयोग। ओके, जैसे आम आदमी पार्टी, आरजेडी, जेडीयू, अकाली दल, ये सभी प्रांतीय मान्यता प्राप्त दल हैं। उसके बाद नौवां प्रश्न दिया गया जिसकी तरफ हमें बढ़ना है। नाइन्थ जो क्वेश्चन दिया गया कि भारत में क्षेत्रीय दलों के उभार ने संघवाद और लोकतंत्र को कैसे मजबूत किया, ये हमें बताना है। ठीक है कि इन्होंने मजबूत किया तो हमें पहले तो ये बताना है क्या हम इससे सहमत हैं। तो यह कथन बिल्कुल सही है कि भारत में जो क्षेत्रीय दल है, जैसे अलग अलग राज्यों में कुछ पॉलिटिकल पार्टीज हो गई हैं, तो इससे लोकतंत्र भी मजबूत हुआ और हमारा देश संघ भी मजबूत हुआ। कैसे? तो सहमत है तो इसका मतलब हुआ है। ओके, तो अब कैसे ये बता रहे हैं कि प्रांतीय दलों की मजबूती से गठबंधन की राजनीति की शुरुआत हुई है। गठबंधन, जुगाड़ू, लठबंधन की राजनीति आ गई है और इससे विभिन्न विचारधाराओं और प्रांतों को केंद्रीय सरकार में भागीदारी करने का मौका मिला है। जो अलग अलग विचारधारा है, जिनकी अलग सोच थी वो भी अब सत्ता में आ गए, तो अपनी विचारधारा जो सही है तो उसको वो लागू कर पाएंगे। इसके साथ साथ जो राज्य थे उन राज्यों से भी कोई पार्टी वो अगर केंद्र में सरकार में हिस्सेदार हो गई है तो उस राज्य का भी विकास होना है। तो इससे क्या हुआ कि सबको भागीदारी करने का मौका मिला और इससे देश का एक समान विकास संभव हो पाया, यानी किसी एक विचारधारा का दबदबा नहीं रहा है। और इससे सत्ता की साझेदारी है, यानी सत्ता में जो बंटवारा है वो भी ठीक से हो पाया है। उसके बाद दसवां प्रश्न दिया गया, DOE आपका डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन है, उन्होंने आखिरकार एक शॉर्ट क्वेश्चन दे ही दिया। बहुत लेंथी क्वेश्चन थे आज की Worksheet में। टेंथ क्वेश्चन दिया है कि तमिलनाडु के किन्हीं दो प्रांतीय दलों का नाम और उनके चुनाव चिन्ह लिखिए। तो डीएमके और AIADMK, DMK Dravida Munnetra Kazhagam, okay, और AIDMK all India Anna Dravida Munnetra Kazhagam. तो इतना बड़ा नाम तो आपको याद नहीं रहेगा, ना ही लिखने की जरूरत है। तो डीएमके और एआईडीएमके दो दल है वहाँ के। डीएमके का चुनाव निशान है उगता हुआ सूरज और एआईडीएमके का चुनाव निशान है दो पत्तियां। अब हम इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा सेगमेंट है वो है सोर्स बेस्ड क्वेश्चन, स्रोत आधारित प्रश्न। इस बार के आपके एग्जाम में स्रोत आधारित प्रश्न भी रहने हैं। यहाँ पे स्रोत आधारित जो प्रश्न है, एक पैराग्राफ उन और अनुच्छेद दिया गया, उस पर आधारित प्रश्न है। पहला जो क्वेश्चन दिया गया, बहुदलीय व्यवस्था क्या है? जहां पर दो से अधिक राजनीतिक दल हो और उनके सरकार बनाने की संभावना, यानी कि दो से अधिक राजनीतिक दल होने चाहिए और उनमें से उन दलों के सरकार बनाने के चांस भी हो, तो उसे बोलते हैं हम बहुदलीय व्यवस्था। जैसे हमारे देश में क्या है, बहुदलीय व्यवस्था है। उसके बाद दूसरा जो प्रश्न दिया गया, जिसके बारे में भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि ये गठबंधन सरकार क्या होती है। ओके, तो गठबंधन सरकार क्या होती है कि जब दो या दो से अधिक दल मिलकर चुनाव लड़ते हैं और मिलकर सरकार बनाते हैं तो उसे हम गठबंधन सरकार कहेंगे। ओके, मिलीजुली सरकार। उसके बाद तीसरा जो प्रश्न दिया गया, तीसरे प्रश्न में कहा गया है कि क्या चीन में बहुदलीय व्यवस्था है? तो नहीं, चीन में एक दलीय व्यवस्था है। चौथा जो प्रश्न दिया गया, हमें इस गद्यांश का सार जो दिया गया है वो सार हमें क्या करना है, अपने शब्दों में <clears throat> लिखना है। तो आप अपने आप भी लिख सकते हो। इसको समराइज करना हमें, जहां पर दो या दो से अधिक राजनीतिक दल हो और उनके सरकार बनाने की संभावना हो तो उसे बहुदलीय व्यवस्था कहा जाता है। एक दलीय, दो दलीय और बहुदलीय। जब दो या दो से अधिक दल मिलकर चुनाव लड़ते हैं और मिलकर सरकार बनाते हैं तो उसे गठबंधन सरकार कहा जाता है। जैसे एनडीए, यूपीए, ये क्या गठबंधन है। अब जो सरकार है वो एनडीए की सरकार है।
पहले जो सरकार थी कांग्रेस का गठबंधन था, यूपीए, तो यूपीए गठबंधन की सरकार थी। गठबंधन सरकार राजनीतिक स्थित अस्थिरता को, यह यहाँ ए होना चाहिए, राजनीतिक अस्थिरता को बढ़ावा देती है, क्योंकि सरकार में खींचतान चलती रहती है, रस्साकसी चलती रहती है, कई बार सरकार बीच में भी गिर जाती है। ओके, लेकिन साथ ही साथ फ़ायदा क्या होता है कि अलग अलग जो विचारधारा है उनको सत्ता की साझेदारी करने का मौका मिलता है। तो ये थी आज की हमारी लेंथ थी, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट Worksheet. हमेशा पॉजिटिव सोचिए, ये मत सोचिए कि आज की Worksheet लेंथ ही है, बल्कि ये सोचिए कि हमने पूरा चैप्टर आज की इस Worksheet में इस 20 मिनट में रिवाइज कर लिया बहुत अच्छे तरीके से। इस चैप्टर का कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं रहा है जो इम्पोर्टेंट हो और इस Worksheet में ना आया हो। अगर ऐसी Worksheet आएगी तो मज़ा आ जाएगा, आपकी तैयारी बहुत अच्छे से होने वाली है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि अच्छा लगता है जब आपके लाइक्स मिलते हैं, जब आपके कमेंट्स पढ़ते हैं तो एक मोटिवेशन मिलता है कि हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.